Nuclear वेपन्स रख के उससे आप तगड़े नहीं हो जाते हैं। That is the weapon of last resort.
Yes, true, it's a deterrent.
वो और खुदकुशी करना it's the same thing. और आप बहुत WEAK हैं, इतने WEAK हैं कि आप अपने लोगों को खिला नहीं सकते हैं।
जय हिंद दोस्तों, Modi Days में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज pak media दुनिया में Pakistan क्या औकात है उसके बारे में बात कर रहा है। इस वीडियो में hilaly कह रहा है कि अमेरिका के सामने Pakistan कभी खड़ा नहीं हो सकता क्योंकि Pakistan आईएमएफ के भीख पे चलता है। Nuclear ताकत होने से कोई फर्क नहीं पड़ता क्योंकि Nuclear ताकत के जरिए आप दुनिया को सिर्फ ब्लैकमेल कर सकते हैं। आप Nuclear ताकत के जरिए कभी भी सुपर Power नहीं बन सकते। और Pakistan जब तक इकोनॉमिकली स्टेबल नहीं होगा तब तक Pakistan भिखारी ही रहेगा दुनिया के लिए। तो यहाँ पे hilaly दुनिया में Pakistan की जो असली औकात है उसको बोल रहा है। दोस्तों, ये वीडियो बहुत ही मज़ेदार है तो इसे आप पूरा ज़रूर देखिएगा। तो चलिए और इंतज़ार न करके ये वीडियो देखते हैं।
लेकिन hilaly साहब, ये इतनी कमज़ोरी क्यों है अमेरिका के हवाले से? हम एयर स्पेस के मामले में भी हम देखते हैं कि वो कंटिन्यू होगा, देते रहेंगे उनको, फ़ज़ाई जो हमारे सारी जो फ़िज़ाएँ हैं वो खुली रहेंगी। फिर हम ये देखते हैं कि श्रीनगर और यूएई के बीच में फ़्लाइट्स भी शुरू हो गई हैं, आ, कोई हम उस पर एहतजाज नहीं करते हुए नज़र आ रहा है। और फिर हमने ये भी देखा कि वहाँ पर डिस्प्यूटेड टेरिटरी में इंफ्रास्ट्रक्चर बिल्ड करने के लिए इतना बड़ा एग्रीमेंट यूएई के गवर्नमेंट ने कर लिया है, लेकिन हम उसके हवाले से भी कोई बात नहीं उठा रहे। और हमारा झुकाव, ये खौफ, ये क्यों है? इसकी क्या वजह है? जबकि आईएमएफ ने अभी तक हमें कुछ नहीं दिया, फैटफ ने हमें दबा के रखा हुआ है। तो ये सुपर Power के सामने हम भी एक इस्लामिक सुपर Power हैं, हमारे पास भी अपनी सिक्योरिटी का सब कुछ है, इतना खौफ क्यों है ये?
नहीं, ये हमारे देखिए, पहली बात तो वो श्रीनगर का और दुबई का जो था वो रूट, उस पर सुना है कि हमने उनको ओवर फ्लाइट राइट्स ख़त्म कर दिया है, सुना है। आपका आपका इत्तला बेहतर होगा, मगर मुझे वो गवर्नमेंट ने तो कहा है वो बल कि उन्होंने ख़त्म कर दिया है गवर्नमेंट ने या india ने, पता नहीं क्या। मगर आपका जनरल जो सवाल है, भाई हम हैं कमज़ोर। ये देखिए, आप एक वेपन ऑफ लास्ट रिजॉर्ट रख के, Nuclear वेपन्स रख के उससे आप तगड़े नहीं हो जाते हैं। इसलिए कि जब आप उसको इस्तेमाल, that is the weapon of last last resort.
Yes, true, it's a deterrent.
वो और खुदकुशी करना it's the same thing. तो मैं समझता हूँ ये भूल जाएं कि आप एक Nuclear Power हैं। सिर्फ और सिर्फ आप ये सोचें कि आप इकोनॉमिकली किधर खड़े हुए हैं।
इन द और वेयर स्ट्रांग और वीक हैं, और आप बहुत वीक हैं, इतने वीक हैं कि आप अपने लोगों को खिला नहीं सकते हैं। समी साहब, दस बिलियन डॉलर के खाना आप इंपोर्ट करते हैं एग्रीकल्चरल कंट्री में। आपका मुल्क जो सिर्फ और सिर्फ एग्रीकल्चर है और कुछ नहीं है, आप दस बिलियन डॉलर्स किधर है वो best irrigation system in the world? भाई क्यों आप नहीं उगा सकते हैं? और आप वो टैक्स भी नहीं करते हैं एग्रीकल्चर को, फिर भी आप नहीं उगा सकते हैं। तो देखिए क्यों लोग देख के कहते हैं कि you are a failing state. मैं तो समझता हूँ इन मैनी रिस्पेक्ट्स जो मुल्क अपने लोगों को खाने के लिए नहीं दे सकता है, एम्प्लॉयमेंट नहीं दे सकता है, जो अपने मुल्कों को डिफेंड ठीक तरह से नहीं करता है, जिधर दहशतगर्दी फैली हुई है, तो वो एक समझिए इट्स अ फेलिंग स्टेट। और वो हमारा इस वक्त ये है। तो आपको कभी इज्जत नहीं आएगी जब तक आप भीख का भीख का वो लेके सब जगह जाएं। तीन बिलियन तीन बिलियन डॉलर सऊदी अरेबिया ने आपके बैंक में रखा है, ये नहीं कि आपको दे दिया है, आपके बैंक में रखा है। और जब उनका मूड बोलते हैं वो कहते हैं वापस दे दो, और उससे आप इतने खुश हो गए।
नहीं, इसको तो बड़ी कामयाबी करार दिया जा रहा है कि बहुत बड़ी सफारतकारी और पता नहीं क्या हो गया, छक्का मार दिया जावेद मियांदाद वाला शारजा की तरह, वो उसको तो ये पोर्ट्रे किया जा रहा है।
मैं तो उनसे दो सवाल पूछ लें कि मीटिंग कब हुआ था, पहले दिन के आखिरी दिन, और मीटिंग में क्या कहा गया था, ये तो पूछ लें। तो क्यों वो अनाउंसमेंट जो था, वो क्यों वो अनाउंसमेंट जो था सऊदी ने पहले किया था, आपने तो नहीं किया था, क्यों?
और आपको
देखिए बस छोड़ें जी, we know what the facts are.
चलिए दोस्तों, इस वीडियो पे बात करते हैं। तो Pakistan जो है सवाल पूछ रहा है कि हम अमेरिका के सामने खड़े क्यों नहीं हो सकते। तो Pakistan अमेरिका के सामने खड़ा इसलिए नहीं हो सकता क्योंकि Pakistan चलता ही अमेरिका के भीख पे है। पाकिस्तानी आर्मी इतने सालों तक अमेरिकी एड पे ही जिंदा रही है, तो इसलिए पाकिस्तानी आर्मी की हिम्मत नहीं है अमेरिका के खिलाफ कुछ बोलने की। तो जब Pakistan में पाकिस्तानी आर्मी की हिम्मत ना हो अमेरिका के खिलाफ जाने की, तो पाकिस्तानी नेताओं की कैसे होगी? पाकिस्तानी नेताओं की औकात नहीं है पाकिस्तानी आर्मी के खिलाफ जाने की, तो इसीलिए Pakistan कभी भी अमेरिका के सामने खड़ा नहीं हो सकता। और Pakistan ने जो कहा कि हम भी एक Nuclear ताकत है, तो Nuclear ताकत होने से कोई फ़र्क पड़ता नहीं है। जब तक आप इकोनॉमिकली स्टेबल ना हो तब तक आपके Nuclear ताकत होने से कोई फ़र्क नहीं पड़ता। आप दुनिया को कब तक ब्लैकमेल करेंगे और एक ना एक दिन दुनिया आपके मुंह के ऊपर थप्पड़ मारेगी, और वही अभी Pakistan के साथ हो रहा है।
बाइडेन इमरान खान को फ़ोन नहीं करा, क्योंकि इमरान खान की हरकतें भी वैसी ही है। इमरान खान कहता है कि हम अमेरिका के सामने बराबरी के तौर पे बात करेंगे। Pakistan की औकात क्या है कि अमेरिका के साथ बराबरी के स्तर पे बात करें। अमेरिका के भीख पे Pakistan चलता है। और दूसरी तरफ इमरान खान ने बाइडेन को सुना भी दिया। तो Pakistan अमेरिका के भीख पे भी चलना चाहता है और अमेरिका के सामने खड़ा भी होना चाहता है। ऐसा नहीं होता। या तो Pakistan इकोनॉमिकली स्टेबल बने या अमेरिका के सामने झुके। तो यही है Pakistan की प्रॉब्लम। और hilaly ने सही कहा कि Pakistan अब खाने पीने की चीज़ें भी इंपोर्ट कर रहा है। तो जो देश खाने पीने की चीज़ें इंपोर्ट करे जिसके बिना उनका गुजारा ना हो, वो चाहता है कि वो अमेरिका के सामने खड़ा हो। तो ये Pakistan के शौक भी बहुत ही मज़ेदार है। और hilaly ने ये भी सही कहा कि सऊदी अरब और दूसरे देशों से जो पैसा मिलता है वो रखने के लिए मिलता है, वो इस्तेमाल करने के लिए नहीं मिलता। और आखिर में मैं सिर्फ ये कहूँगा कि जो श्रीनगर और शारजा के फ़्लाइट के बारे में pak media ने बात की, तो भारत को Pakistan के ऊपर से जाने की कोई ज़रूरत नहीं है। भारत समुंदर के ऊपर से भी जा सकता है, उसमें अगर कुछ ज़्यादा पैसे खर्च होंगे तो उससे फ़र्क नहीं पड़ता। भारतीय सरकार वो पैसा खर्च कर सकती है। भारतीय सरकार पाकिस्तानी सरकार की तरह दिवालिया नहीं है जो आईएमएफ के पास जाके हाथ फैलाती है। और एक मज़ेदार खबर, इमरान खान जो सऊदी अरेबिया से गया था पैसे मांगने के लिए, उसके ऊपर सऊदी अरेबिया में ही एक कार्टून जारी हुआ है जो आपको देखना चाहिए, जिसमें उन्होंने इमरान खान को भिखारी के तौर पे दिखाया है। तो आप सऊदी अरेबिया भी इमरान खान को खुलेआम भिखारी बोल रहा है। तो ये एक मज़ेदार चीज़ हुई है सऊदी अरेबिया में। तो चलिए देखते हैं कि फ्यूचर में क्या होता है। दोस्तों ये वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Thank you very much.